अभी हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने सशक्त बलों, अर्धसैनिक बलों और पुलिस बलों के सैंतीस कर्मियों को कर्तव्य निर्वहन में उनकी बहादुरी और साहस के लिए वीरता पुरस्कार प्रदान किए हैं। इसमें आप देखेंगे कि आठ कर्मियों को कीर्ति चक्र और उनतीस कर्मियों को शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया है। और इस बात को आप लोग भी जानते हैं कि हमारे देश में अगर कोई ईमानदारी से अपना कर्तव्य निभाता है तो वो हमारे सैनिक हैं। आप देखिए, गर्मी हो, सर्दी हो, कोई भी मौसम हो, वो अपना कर्तव्य निभाते रहते हैं और कर्तव्य निभाते हुए अपनी जान की भी परवाह नहीं करते हैं। तो इन सभी पुरस्कारों के बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी करें तब तो आप लोगों के इससे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। क्या क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं? तो आप देखेंगे कि स्वतंत्र भारत में वीरता पुरस्कार स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार द्वारा 26 जनवरी 1950 को प्रारंभिक तीन वीरता पुरस्कार परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र स्थापित किए गए थे और जिन्हें 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रभावी माना गया था। ये डेट आप लोगों को याद रखना, 26 जनवरी 1950 वही तारीख है जब आप देखते हैं पूरी तरह से आपका संविधान लागू हो चुका था और आप गणतंत्र के रूप में स्थापित हो चुके थे। लेकिन ये प्रभावी कब से माना गया था? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से। और इसमें आप देखिए परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र था। इसके बाद उन्नीस सौ बावन में अन्य तीन वीरता पुरस्कार आए हैं, अशोक चक्र वर्ग एक, अशोक चक्र वर्ग दो और अशोक चक्र वर्ग तीन स्थापित किए गए और जिन्हें 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रभावी माना गया था। उन्हें भी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रभावी माना गया और इन्हें भी। जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ में इन पुरस्कारों का नाम बदलकर क्रमशः अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र कर दिया गया। और इन पुरस्कारों को वरीयता क्रम आप देखिए, परमवीर चक्र, फिर उसके बाद अशोक चक्र, महावीर चक्र, कीर्ति चक्र, वीर चक्र और आप देखिए शौर्य चक्र आप लोगों को देखने को मिलेगा। वीरती वीरता पुरस्कारों की घोषणा वर्ष में दो बार की जाती है, पहले गणतंत्र दिवस के अवसर पर, फिर आप देखते हैं स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर। यहाँ भी तीन डेटें आप लोगों को याद रखना चाहिए। एक पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आपको आज़ादी मिली थी, तो पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस आप लोग मनाते हैं। और 26 जनवरी 1950 में पूरी तरह से संविधान लागू हुआ था और गणतंत्र के रूप में स्थापित हो चुके थे, बहुत सारी संस्थाओं का जन्म हो चुका था। तो पंद्रह कब? 26 जनवरी को आप लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। एक आप 26 नवंबर देखते हैं उन्नीस सौ उनचास में कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान आ चुका था, इसलिए संविधान दिवस के रूप में आप लोग छब्बीस जन छब्बीस नवंबर को मनाते हैं।
अगर हम लोग कीर्ति चक्र की बात करें तो यह महावीर चक्र के समान दूसरा सबसे बड़ा शांतिकालीन वीरता पुरस्कार है। अद्भुत वीरता, अदम्य साहस और कर्तव्य के प्रति अत्यधिक समर्पण का प्रदर्शन करने या युद्ध के मैदान से दूर आत्म बलिदान करने वालों को इससे सम्मानित किया जाता है। योग्यता और स्वरूप की बात करें तो इसे मरणोपरांत सम्मान के अतिरिक्त नागरिकों और सैनिकों दोनों को प्रदान किया जाता है। और इसके केंद्र में कमल के फूल के साथ एक गोलाकार रजत पदक और उसके चारों ओर एक चक्र, दो नारंगी धारियों वाले हरे रंग का रिबन लगा होता है। तो ये भी आप लोग इस तरह से देखिएगा। फिर आप देखिए शौर्य चक्र आता है और यह दुश्मन के खिलाफ असाधारण वीरता, साहसी कार्य या फिर आत्म बलिदान के लिए दिया जाने वाला एकमात्र भारतीय सैन्य अलंकरण है शौर्य चक्र। यह बहादुरी, वीरता और कर्तव्य के प्रति समर्पण की भावना रखने वालों को दिया जाता है। इसमें योग्यता और स्वरूप की बात करें तो इसे मरणोपरांत सम्मान के अतिरिक्त नागरिकों और सैनिकों दोनों को प्रदान किया जाता है। और इसके केंद्र में भारत के राष्ट्रीय प्रतीक अशोक चक्र की प्रतीकृति के साथ गोलाकार कांस्य पदक बना होता है इसमें। और इसमें अशोक चक्र के चारों ओर एक कमल की माला बनी हुई है और इसमें तीन ऊर्ध्वाधर रेखाओं के साथ हरे रंग का रिबन लगा रहता है। ये आप लोग देख भी लीजिए, ये आपको दिख रहा है, तो ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। यहाँ दो दो पॉइंट और आप लोगों को कुछ पॉइंट और याद रखना है। और जो आप लोग पद्म पुरस्कारों की बात करते हैं ना, वो उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुए थे, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। एक अनुच्छेद अठारह एक राज्य को किसी भी नागरिक या गैर नागरिकों को उपाधि प्रदान करने से रोकता है। हालांकि सैन्य और शैक्षणिक भेदों के निषेध से छूट दी गई है। और भारत रत्न पद्म पुरस्कार अनुच्छेद अठारह एक के अंतर्गत उपाधियां नहीं है, एक कहा गया है, ठीक है। और पद्म पुरस्कारों के पदानुक्रम में पद्म विभूषण सर्वोच्च है। इसके बाद आप देखिए पद्म भूषण आता है, फिर पद्म श्री आता है। पद्म पुरस्कारों को वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ उन्यासी और उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ संतानवे के दौरान निलंबित किया गया था, ये भी याद रखिएगा। और जो भारत रत्न है ना, ये भी आप देखिए उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुआ था और देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। यह मानव प्रयास के किसी भी क्षेत्र में असाधारण सेवा सर्वोच्च प्रदर्शन की मान्यता हेतु एक तरह से दिया जाता है। और भारत रत्न हेतु सिफारिश प्रधानमंत्री द्वारा भारत के राष्ट्रपति को की जाती है। और भारत रत्न पुरस्कारों की संख्या किसी विशेष वर्ष में अधिकतम तीन तक सीमित हो सकती है। कि, कितनी? अधिकतम तीन तक सीमित हो सकती है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और भारत रत्न अगर आप देखेंगे पहली बार किसे किसे दिया गया था, ये भी क्वेश्चन आप देखते हैं पूछ लेता है कई बार। ये उन्नीस सौ चौवन में तो शुरू हुआ, लेकिन पहली बार किसे किसे दिया गया उन्नीस सौ चौवन में? ये आप देखिए उन्नीस सौ चौवन में सी राजगोपालाचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सी वी रमन साहब को दिया गया था। तो इतनी जानकारी आप लोग याद रखिएगा इसमें।